Hello friends, welcome back to my kitchen. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही अच्छी रेसिपी। रोज़ हम एक ही चीज़ बना बना के थक जाते हैं और सोचते हैं कि आगे हम क्या चीज़ बनाएं ब्रेकफास्ट में। तो मैं आपको ऐसी रेसिपी लाई हूँ जिसकी सारी चीज़ें घर में ही मिल जाएंगी और जो चीज़ नहीं मिलेंगी मैं उसकी जगह बताऊंगी कि आप उसकी जगह क्या यूज कर सकती हैं। इससे पहले फ्रेंड्स आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन प्रेस करिएगा ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है उबले हुए आलू। ये तीन मीडियम साइज़ के आलू थे, इसको मैंने उबाल के और छील के ले लिया है। इसको हम मैश कर लेंगे, अच्छे से मैश कर लेंगे। बहुत महीन करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अच्छे से मैश करना बहुत ज़रूरी है। साथ में मैंने दो ब्रेड लिया है, इसको तोड़ लेंगे अच्छे से और इसको मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे ताकि इसका ब्रेड क्रम्स तैयार हो जाए। और ये करना बहुत ही ईजी होता है फ्रेंड्स, आप चाहें तो हाथों से भी महीन तोड़ के डाल सकती हैं। अब लेंगे हम एक मिक्सिंग मिक्सिंग बाउल, उसमें डालेंगे ये सबसे पहले ये जो हमने आलू छील के और मैश करके लिया था उसको, और उसके बाद हम डाल देंगे ये ब्रेड क्रम्स और साथ में डालेंगे अरारोट। अगर आपके पास अरारोट या कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप इसकी जगह मैदा या गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकती हैं। साथ में ये फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च और साथ में मैंने डाला है मसाला जीरा एक टीस्पून और एक हरी मिर्च बड़ी वाली काट के डाला है मैंने, थोड़ी सी लाल मिर्ची डाला है और हल्दी पाउडर डाला है। सब चाय के चम्मच से एक एक चम्मच है। और साथ में डाला है धनिया महीन कटी हुई, अगर आपके पास धनिया नहीं हो तो आप छोड़ सकती हैं। और नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा काला नमक डालने के बाद हम सबको अच्छी तरह से मिक्स करके गूँथ लेंगे। ये बिल्कुल एक डो की शक्ल का हो जाएगा गूँथने के बाद। ये देखिए, अगर आपको लग रहा है कि बहुत सूखा सूखा लग रहा है तो थोड़ा सा पानी भी छिड़क सकती हैं इसको गूँथने में। अब हाथों पे लगाएंगे तेल और इसको अच्छे से नीट कर लेंगे हम। हाथों पे तेल लगाने के बाद ये बिल्कुल हाथ में नहीं चिपकेगा और बहुत ईजिली हैंडल होने लगेगा ये। ये देखिए, अब उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें लोइयाँ तोड़ेंगे। दो बड़ी साइज़ की लोई हम निकाल लेंगे इसमें से और अब इसको हम बनाएंगे ट्रायंगल। मैंने ये चकला ले लिया, चकले पे लगाएंगे तेल। आप कोई भी तेल यूज़ कर सकती हैं। ये मैंने सरसों का तेल लिया है, इसको यूज़ कर रही हूँ। अब उसके बाद इसको मैं ट्रायंगल का शेप दूंगी। आप इसको गोल में, चौकोर में, चाहे जैसे भी बना सकती हैं, जिस तरह आपकी इच्छा हो उस तरह बनाइए। ये देखिए, मैंने इसको बना लिया। अब इसको हम कट कर लेंगे। जैसे मैं कट कर रही हूँ सेम वैसे ही आप भी कट कर सकती हैं इसको। और इसकी किनारियाँ थोड़ा सा हम ट्रिम करके निकाल देंगे ताकि देखने में इसका लुक अच्छा आए। ये देखिए, सारा ऐसे ही हम कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लग रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। इसी तरह सारा हम बना के रख लेंगे। अब मैंने पहले ही कढ़ाई को गैस पे रख के उसमें तेल डाल दिया था, ये रिफाइंड ऑयल है और ये मैंने मीडियम हॉट किया है, ज़्यादा गर्म में हम नहीं डालेंगे। उसमें एक एक करके हम डाल देंगे। जब एक मिनट हो जाएगा सीखने के बाद, आधा सीख जाएंगे एक साइड में, तब हम इसको दूसरी साइड पलट के और इसको अच्छे से सेक लेंगे। सेकने के बाद ये बिल्कुल क्रिस्पी हो जाते हैं और इनमें से आवाज़ निकलने लगती है। खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स, चाय के साथ तो बहुत अच्छे लगते हैं। आप इसको इवनिंग स्नैक में या मॉर्निंग में या बच्चों के टिफ़िन में जब चाहे तब इसको आप बना सकती हैं। इसी तरह सारा हम पोटैटो ट्रायंगल्स सेक के हम इसमें से तल के निकाल लेंगे। ये देखिए सारा मैं डाल के सेक ले रही हूँ और इसको उलट पुलट के अच्छे से हम सेक लेंगे, लेकिन आंच को बहुत तेज़ नहीं करेंगे, मीडियम हाई फ्लेम रहेगा इसका। ज़्यादा तेज़ आंच रहेगी तो ये ऊपर से तो जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और कच्चे रहने का साइन यही है फ्रेंड्स, जब आप खाती हैं ना तो मुंह में चिपकने लगता है, तो वो अच्छा नहीं लगता है। इस तरह हम सारा बना लेंगे। उतने डो में देखिए इतना बन के तैयार हुआ, इतना सारा। वाव लग रहा है ना, बिल्कुल टेस्टी, जी कर रहा तुरंत उठा खा लें इसको। इसको मैंने गार्निश किया धनिया की पत्ती से और इसको सर्व करेंगे हरी चटनी या टमाटो चटनी के साथ। और मैंने सर्व किया इसको टमाटो सॉस से, क्योंकि मेरे बेटे को टमाटो सॉस ज़्यादा पसंद। देखिए।